एक आदमी ने एक बहुत ही खूपसूरत लड़की से शादी की, शादी के बाद दोनों की जिन्दगी बहुत प्यार से गुजर रही थी, वो उसे बहुत चाहता था और उसकी खूपसूरती की हमेशा तारीफ किया करता था, लेकिन कुछ महीनों के बाद लड़की चर्मरोग सकिन डिजीज से ग्रसित हो गई और धीरे धीरे उसकी खूपसूरती जाने लगी, खुद को इस तरह देख, उसके मन में डर समाने लगा, कि यदि वो बदसूरत हो गई, तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा, और वो उसकी नफरत बरदाशत नहीं कर पाएगी, इस आकसिडेंट में उसने अपनी दोनों आखे खो दी, लेकिन इसके बावजूद भी उन दोनों की जिंदगी सामान्य तरीके से आगे बढ़ती रही, समय गुजरता रहा, और अपने चर्मरोग के कारण, लड़की ने अपनी खूपसूरती पूरी तरह गवा दी, वो पूरत हो गई, लेकिन अंधे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए इसका उनके खुशहाल विवाहत जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, वो उसे उसी तरह प्यार करता रहा, एक दिन उस लड़की की मौत हो गई, पती अब अकेला हो गया था, वो बहुत दू, खी था, वो उस शहर को छोड़कर जाना चाहता था, उसने अंतिम संसकार की सारी क्रियाविधी पूर्ण की, और शहर छोड़कर जाने लगा, तभी एक आदमी ने पीछे से उसे पुकारा और पास आकर कहा, अब तुम बिना सहारे के अकेले कैसे चलपाओगे इतने साल तो तुम्हारी पत्नी तुम्हारी मदद किया करती थी, पती ने जवाब दिया, दोस्त, मैं अंधा नहीं हूँ, मैं बस अंधा होने का नाटक कर रहा था, क्योंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता, कि मैं उसकी बदसूरती देख सकता हूँ, तो यह उसे उसक खुश रखना चाहता था, सीख, खुश रहने के लिए हमें भी एक दूसरे की कम्यों के प्रती आखे बंद कर लेनी चाहिए, और उन कम्यों को नजंदस कर देना चाहिए,